बाहरत और स्रीलंका के बीच खेले गए पहले टीटमटी वारब मैच में आया हर्दिक और संचु सेम्चन का तुफान बताएंगे पूरे मैच का रोमांच इस वीडियो में इस से पहले आप भी संचु सेम्चन और हर्दिक पंडे के सच्चे फैन हैं तो इस वीडियो का दिल पहले बैटिंग करने का निर्णा लिया और बीच ओर में तीन सो रनों का पहाड़ जीतना सकोर खड़ा कर दिया जिसमें निशंका ने सतक लगाया वहीं पचास रनों की पारी खेली और आखिर में असरंगा ने बीच गेंदों पर चारीस रन की तुफानी पारी केलकर स्री और मातर तीस रनों पर अपने तीन विकट गवा दिये और औरो किसंग्या पांच ओच चुकी थी जिसमें गिल ने खाता भी नहीं खोल पाए तो वहीं इशान किसंग ने दस रन बनाए तो सूर्य कुमार यादों ने पंदरा रनों की पारी खेली इसके बाद विकट पर आ दिया और भारत को जीतने के लिए पांच ओर में 51 रनों की जुरूर थी लेकिन शोड़ में और की पहली गेंद पर असरंगा के अर्दिक पॉइंट एक लंबा शोट खेलने के चक्कर में बाउंटरी लान पर कैच आउट हो गए और भारत को मजदार में शोड़ कर चले पर थे संजू सेंशन और सरी लंका की तरब से बोलिंग अटेक पर थे असरंगा मेदान में बैठे सारे दर्शकों के चुपी चा गई थी उन्हें लगा कि अब मैच बारत के हाथ से निकल गया है लेकिन सामने संजू सेंशन कुछ और ही इरादा लेकर आए थे और हसरंगा कि पहले चार गेंदों पर ही चार चके लगा कर भारत को यह रुमांचक मेच जिता दिया जिसमें हार्दिक और संजू के तुफानी पारिक बदल भारत ने एक विकट से मेच जीत लिया दोस्तों आप भी हार्दिक पंड और संजू सेंशन के सच्चे फैने तो वीडियो को दिल से लाइक एंड चैनल को सबस्क्राइब जुरूर करें किरकिट की लेटेस्ट वीडियो और खबरों के लिए धन्यवाद